अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम लोग कर रहे थे जुग्राफिया का बाब नंबर दो। तो आज हमारा ये बाब कंप्लीट हो गया है। आज हम इसकी exercise करेंगे। Exercise में हम लोग एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एमसीक्यूज़ कर लेते हैं। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। ज़मीन का मॉडल है नक्शा, खाका, ग्लोब के ग्राफ। तो स्टूडेंट्स क्या है? ग्लोब। हम लोगों ने जैसे प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था, ग्लोब गोल होता है और हमारी ज़मीन की भी शक्ल क्या है? गोल। तो ज़मीन का मॉडल किस शक्ल का कहलाता है? ग्लोब। <clears throat> और हमारा सेकंड एमसीक्यूज़ है, अगर हम मशरिक की तरफ मुँह करें तो हमारे दाएं जानिब कौन सी समत होगी? मगरिब, शुमाल, जनूब या शुमाल मगरिब। तो स्टूडेंट्स कौन सी समत होगी? जनूब। नक्शे पर किस समत को बुनियादी अहमियत हासिल है? मशरिक, मगरिब, जनूब और शुमाल। तो स्टूडेंट्स किस राइट आंसर क्या है? नक्शे पर किसको ज़्यादा अहमियत हासिल है? शुमाल को। और स्टूडेंट नक्शे पर हमेशा शुमाल को एरो यानी तीर के निशान से ज़ाहिर किया जाता है। नेक्स्ट हमारा एमसीक्यूज़ है, पाकिस्तान के मशरिक में कौन सा मुल्क वाक़ है? बहीरा अरब, चीन, भारत या अफ़गानिस्तान। तो कौन सा मुल्क है स्टूडेंट्स? भारत। पाकिस्तान के शुमाल में चीन है और पाकिस्तान के शुमाल मगरिब में है अफ़गानिस्तान। तो यानी पाकिस्तान के मशरिक में कौन सा मुल्क है? भारत। ज़ीरो अल्ज़बत कहलाता है ख़त इस्तवा, ख़त निस्फ़ नहार, बैनुल अक़वामी ख़त तारीख़ या कुतुब शुमाली। तो इसका आंसर क्या है स्टूडेंट्स? राइट आंसर ख़त इस्तवा। हर पंद्रह दर्जे तूल बल के बाद वक्त में कितना फ़र्क पड़ता है? एक सेकंड, एक मिनट, एक घंटा या दो घंटे। तो इसका राइट आंसर क्या है स्टूडेंट्स? यानी एक घंटा। तूल बल कितने दर्जे पर मुश्तमिल है? One eighty, one hundred, two sixty या थ्री सिक्सटी। तो कितने दर्जे पर मुश्तमिल है स्टूडेंट? Three sixty. अर्ज़बल कितने दर्जों पर मुश्तमिल है? One eighty, three sixty, two sixty या नाइन्टी। तो कितने दर्जों पर मुश्तमिल होता है स्टूडेंट्स तूल बल? One eighty. नेक्स्ट हमारा एमसीक्यूज है, नक्शे पर सतह समुद्र से एक जैसी बुलंदी रखने वाले इलाकों को मिलाने वाले खतूत कहलाते हैं। यानी हम लोगों जैसे प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा कि जो समुंदर से बुलंदी रखते हैं इलाके, उनको नक्शे पर मिलाने के लिए कुछ खतूत को खींचा जाता है। वो खतूत कौन से होते हैं स्टूडेंट्स? अर्ज़बल, तूलबल, खतूत मसाविल हरारत या कंटोर्स। तो राइट आंसर क्या है हमारा? कंटोर्स। यानी जो लाइनें हम लोग बुलंदी दिखाने के लिए नक्शे पर लगाते हैं उन लाइंस को कंटोर्स कहा जाता है। और नेक्स्ट हमारा लास्ट एमसीक्यूज है, वो पैमाना जो अल्फाज की सूरत में लिखा जाए, यानी लफ्ज़ों की सूरत में हम उसे लिखते हैं, वो कहलाता है कसरी पैमाना, अबारती पैमाना, ख़ती पैमाना या लकीरी पैमाना। तो राइट आंसर क्या है स्टूडेंट्स? अबारती पैमाना। उसके बाद हम लोग स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चंस करेंगे। फर्स्ट हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है, नक्शे और ग्लोब में क्या फ़र्क है? उसका आंसर है पेज नंबर सेवनटीन पर।
पेज नंबर सेवनटीन देखिए स्टूडेंट, ग्लोब और नक्शे में फ़र्क। ग्लोब गोल होता है, यानी ज़मीन के मॉडल का बनाया जाता है। जैसे हमारी ज़मीन गोल है, ग्लोब भी गोल होता है। नक्शा हमवार, यानी इसे किसी पेपर पर भी बना सकते हैं, किसी दीवार पर भी बना सकते हैं। ग्लोब में पूरी दुनिया यानी मुख्तलिफ जो है बर आज़म भी दिखा सकते हैं, सात बर आज़म में सातों बर आज़म भी दिखा सकते हैं, जबकि नक्शा हम किसी एक छोटे से इलाके का भी बना सकते हैं। ग्लोब चूँकि पूरी दुनिया के लिए बनाया जाता है स्टूडेंट्स, इस पर ज़्यादा तफसीलात नहीं होती, जबकि नक्शे पर हर तरह की तफसीलात दिखाई जा सकती हैं। ये आपके exercise के शॉर्ट क्वेश्चन नंबर वन है। उसके बाद स्टूडेंट्स हमारा सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है, रवाजी अलामात से क्या मुराद है? पेज नंबर ट्वेंटी नाइन पर इसका आंसर है। रवाजी अलामात यानी ज़मीन की सतह पर मौजूद कुदरती सकाफती नकूश को नक्शे पर कुछ अलामात से दिखाते हैं। आपकी बुक में जैसे डायग्राम के ज़रिए ये है हमारी रवाजी अलामात। हमने मैप बनाया और पुल को, कच्ची सड़क को, पच्ची पक्की सड़क को, दरख्त को, दरिया को इन अलामात से हमने नक्शे पर ज़ाहिर किया। ये अलामात जो हमने ज़ाहिर की नक्शे पर, ये कहलाती हैं हमारी रवाजी अलामात। यानी ज़मीन की सतह पर जो मुख्तलिफ़ नक्श होते हैं, जैसे पुल, सड़क या दरख्त कुछ भी, तो उनको नक्शे पर जिन अलामात से ज़ाहिर करते हैं इनको रवाजी अलामात कहते हैं। थर्ड हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है, नक्शे पर ज़मीनी नकूश दिखाने के तरीके। यानी ज़मीन पर जो मुख्तलिफ़ नकूश है, जैसे पहाड़, मैदान, सतह मुर्तफ़ा, दरिया, झील, इन तमाम नकूश को नक्शे पर किन तरीक़ों से दिखाया जाता है? तो वो तीन तरीके हैं, कंटोर्स, रंगों की तहें और रवाजी अलामात। ओके स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने बाब नंबर दो के exercise किए, जिसमें हम लोगों ने एम किए और शॉर्ट क्वेश्चंस किए। तो आप लोगों ने जो है स्टूडेंट्स ये टॉपिक अच्छे तरीके से याद करने हैं।